नाउ स्टूडेंट्स लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू। कह रहा है gravitational force acts on all object is proportionate to their masses. अब हमने देखो ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला पढ़ा है, F is equals to capital G M one M two upon R square, यानी कि दो ऑब्जेक्ट अगर, ठीक है ना, दो ऑब्जेक्ट है ये, ये देखिए, ठीक। अब मान लो इसमें से एक है आपका, या मैं डायग्राम ऐसे बनाता हूँ, ये देखिए ये अर्थ है, ठीक, और ये आपका यहाँ पे भी अर्थ है। अर्थ को मैंने दो बार दिखा दिया है जानबूझ के, समझो। अब यहाँ पे अगर कोई मास है, लेट अस से इसका मास है एम, और यहाँ पे मास है इसका एम, ठीक, या इसको आप एक काम कर लो, इसको एम वन कर लो, इसको क्या कर लो एम टू कर लो, ठीक है ना। तो ध्यान से करो, अर्थ का मास है एम, अर्थ का मास कितना है एम है, ठीक, और यहाँ पे अर्थ का मास कितना है एम है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ध्यान सुनो, कह रहा है कि जो हैवी वाली बॉडी होगी ना, अगर दोनों को सेम हाइट से ड्रॉप करें, ये अर्थ के सरफेस के बहुत ही नियर है, सपोज यहाँ से यहाँ तक की हाइट एच है और यहाँ से यहाँ तक की भी हाइट क्या है एच है, तो आपको फील दे रहा है, कह रहा है भैया देखो भारी वाला जो ऑब्जेक्ट होगा ना उस पर ज़्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, भारी वाला जो ऑब्जेक्ट है उस पर ज़्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, ठीक है, सो वो जल्दी गिर जाएगा, और हल्का वाला, हल्के वाले पे कम ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता था, G M one M two upon R square, यानी कि फोर्स जो होता था ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता था दोनों ऑब्जेक्ट के मासेस के प्रोडक्ट पे। तो यहाँ पे देखो ये वाले केस में force is proportionate to M one into M, M one into M, और यहाँ पर force is proportionate to, force is proportionate to M two into M, ठीक है। अब इसमें से देखो किसका राइट हैंड साइड ग्रेटर होगा, तो जवाब है इसका राइट हैंड साइड ग्रेटर होगा क्योंकि एम वन ग्रेटर है, एम तो दोनों में फिक्स है, ये वाला कैपिटल एम ये तो अर्थ का मास है, दोनों में फिक्स है, ठीक। तो ये वाला फोर्स जो है ज़्यादा होना चाहिए इनके अकॉर्डिंग, क्योंकि भाई प्रोडक्ट यहाँ पे ज़्यादा आएगा क्योंकि M one is greater than M two, यहाँ पे M one is greater than M two, तो कह रहा है कि इस बॉडी पे ज़्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा, भारी वाली पे तो जल्दी नीचे आ जाएगी ये, है ना। बट ऐसा नहीं है, ऐसा क्यों नहीं, वो हम आपको बताते हैं, ध्यान से चेक करिए, हमारे आपके सोचने से कुछ नहीं होता है। देखो मैं आपको एक बात बताता हूँ, देखो समझो बच्चों, देखिए अगर ये अर्थ है आपकी, इसका मास कितना है कैपिटल एम, ठीक, कोई ऑब्जेक्ट नियर द अर्थ है, अर्थ के सरफेस के बहुत आसपास कोई ऑब्जेक्ट है एम, ठीक, तो इस बॉडी का वेट कितना होगा, इस बॉडी का वेट कितना होगा, सोचो वेट क्या होता है, वेट होता है अर्थ जितने फोर्स से किसी ऑब्जेक्ट को अपने सेंटर की तरफ खींचती है, है ना। और वेट का फॉर्मूला हमने आपको बताया है, ध्यान से सुनिए, वेट का फॉर्मूला क्या होता है, एम इंटू जी होता है, mass into acceleration due to gravity, ठीक, एम इंटू जी होता है। तो ये वेट है, लेकिन वेट क्या है, वेट वो फोर्स है जिस फोर्स से अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को अपने सेंटर की तरफ अट्रैक्ट करती है, ठीक है ना। अब ध्यान से चेक करो, अर्थ का रेडियस अगर आर है, ठीक, अर्थ का मास है कैपिटल एम, अर्थ का मास कितना है कैपिटल एम है, और अर्थ का रेडियस कितना है, अर्थ का रेडियस है कैपिटल आर, यहाँ से यहाँ तक कितना है कैपिटल आर है, ये रेडियस है। अब सुनो, देखो याद रखना, जब भी कोई ऑब्जेक्ट अर्थ के सरफेस के आसपास होगा तो ये वाली डिस्टेंस को आप निग्लेक्ट कर दोगे, कौन सी, ये वाली एच को आप डिस्टेंस को नेग्लेक्ट कर दोगे, मतलब दोनों के सेंटर के बीच का एक्चुअल डिस्टेंस क्या होना चाहिए, एच प्लस आर। लेकिन हम एच को अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू जीरो लेंगे। क्यों सर? क्योंकि h is very very less than R. खुद सोचो, अर्थ का रेडियस तो बहुत बड़ा है, यस सर। तो अर्थ के सरफेस, भाई अब आप खुद, खुद समझो, मैं यहाँ अर्थ पे खड़ा हुआ हूँ, ये ऑब्जेक्ट है, सरफेस से दो मीटर ऊपर है बस, टू मीटर्स बस, और अर्थ का रेडियस हजारों किलोमीटर, तो उस हजारों किलोमीटर के कंपैरिजन में ये टू मीटर तो बहुत छोटा है ना, तो ये वाली हाइट को आप नेग्लेक्ट कर दो, बात समझो, ठीक है। तो ये वाले डिस्टेंस को नेग्लेक्ट कर दो। तो अगर हम आपसे पूछें कि दोनों के सेंटर के बीच का डिस्टेंस कितना होगा, तो वो अर्थ के रेडियस के इक्वल ही होगा। फिजिक्स में ऐसा करते हैं भाई, जो छोटी डिस्टेंस होती हैं या जो छोटी छोटी क्वांटिटी होती हैं उसके सामने कोई बहुत बड़ी क्वांटिटी होती है, तो कैलकुलेशन को आसान करने के लिए हम छोटे वाले क्वांटिटी को नेग्लेक्ट मान लेते हैं, उसको लगभग जीरो के इक्वल मान लेते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो एच है ये इसके सामने तो टिक नहीं पाएगा ना, h is very very less than R, तो इसलिए एच को छोड़ दो आप। तो दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना हो जाएगा, कैपिटल आर, यानी कि दोनों के बीच लगने वाला जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो कितना हो जाएगा, capital G M one M two, M one की जगह एम, स्मॉल एम बॉडी का मास है, और कैपिटल एम अर्थ का मास है, M one into M two upon में आर स्क्वायर। आर स्क्वायर क्या है, दोनों के सेंटर के बीच का डिस्टेंस कितना है, आर है, कैपिटल आर, अर्थ के रेडियस के इक्वल, ठीक। ये इक्वेशन वन हो गई, ये इक्वेशन टू हो गई। अब from one and two, from one and two बच्चों, from equation one and two, ध्यान सुनो भाई, अभी मैंने क्या बोला, बॉडी का वेट क्या होता है, बॉडी का वेट वो फोर्स होता है जिस फोर्स से अर्थ उस ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है। तो अर्थ इस ऑब्जेक्ट को कितने फोर्स से अट्रैक्ट कर रही है, जवाब है इतने फोर्स से अट्रैक्ट कर रही, तो यानी कि यही क्या होना चाहिए, यही जो न्यूमेरिकल वैल्यू किसके इक्वल होना चाहिए, वेट के इक्वल होना चाहिए। भाई वेट आपने निकाला M into G, yes sir. Weight क्या होता है, वेट वो फोर्स होता है जिस फोर्स से अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को अपने सेंटर की तरफ अट्रैक्ट कर रही है। तो अर्थ इस ऑब्जेक्ट को कितने फोर्स से अट्रैक्ट कर रही है, इतने, तो ये जो वैल्यू होगी वेट के इक्वल नहीं हो जाएगी, ठीक। तो इसको वेट के इक्वल रखो from equation one and two, from equation one and two. अभी भी कुछ लोगों को नहीं समझ आएगा भाई सुनो, वेट क्या होता है, वेट वो फोर्स होता है जिस फोर्स से अर्थ किसी ऑब्जेक्ट को अपनी तरफ खींचती है। तो कितने फोर्स से खींच रही है वो, इतने से, और वेट कितना है, इतना, तो वेट ही तो ये फोर्स है, तो दोनों इक्वल हो जाएंगे, ठीक है ना। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ से, हम लिखेंगे small m into G is equals to capital G M capital M by R square. अब आप ध्यान से चेक करो, ये स्मॉल एम स्मॉल एम से कट हो जाएगा और यहाँ से स्मॉल जी की वैल्यू आ जाएगी, यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना आ जाएगा, स्मॉल जी क्या होता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, जिनको नहीं पता है सुन लो, स्मॉल जी क्या होता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ध्यान से सुनो, स्मॉल जी कितना होता है, ये होता है acceleration, acceleration due to gravity होता है, ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है बच्चों। और कैपिटल जी क्या होता है, ये होता है यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, क्या होता है, यूनिवर्सल gravitational, universal gravitational, gravitational constant होता है, ठीक है बच्चों। ये पूरे यूनिवर्स में, पूरे यूनिवर्स में कभी नहीं चेंज होगा, ये पूरे यूनिवर्स में फिक्स रहेगा, कभी चेंज नहीं होगा कैपिटल जी। और स्मॉल जी चेंज होता रहता है, स्मॉल जी वेरी करता है, वेरी का मतलब चेंज करता रहता है, ठीक है स्टूडेंट्स। जैसे कि अर्थ पे ही स्मॉल जी की दो वैल्यूज हैं, अगर आप इक्वेटर्स के आसपास जाओगे तो इक्वेटर्स के आसपास 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है, और पोल्स के आसपास जी कितना होता है, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। और मून पे चले जाओगे तो इसकी वैल्यू जी बाय सिक्स हो जाती है, यानी कि अर्थ पे जितना है उसका वन बाय सिक्स टाइम्स हो जाता है। लेकिन ये जो कैपिटल जी ये पूरे यूनिवर्स में फिक्स रहता है। कैपिटल जी का जो वैल्यू होता है वो होता है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन लगभग into ten to the power minus eleven newton metre square पर किलोग्राम स्क्वायर, ठीक है ना, ये फिक्स रहता है। तो बहरहाल स्मॉल जी कैपिटल जी में आपको मतलब, अ, अंतर पता चल गया, बहुत सारे बच्चों को पता भी था। अब सुनो, यहाँ से अगर आप स्मॉल जी की वैल्यू निकालोगे, ठीक, स्मॉल जी की वैल्यू क्या आ रही है, capital G M upon R square. अब आप चेक कर लो, स्मॉल जी किस पे डिपेंड कर रहा है, कैपिटल जी तो कांस्टेंट है, छोड़ दो, मास भी भैया कांस्टेंट है, अरे अर्थ का मास तो फिक्स है यार, वो थोड़ी ना चेंज होता है, तो ये भी कांस्टेंट है, और आर कैपिटल आर भी क्या है, कांस्टेंट है। तो इस तरीके से ये जो जी है, ये जो जी है, मैं बस मैं यहाँ से ये दिखाना चाहता हूँ। अब आप बोलोगे सर जी तो चेंज हो रहा है, हाँ वो आप इलेवंथ क्लास में पढ़ोगे भैया, जैसे जैसे हाइट बढ़ती जाती है, आप अर्थ के सेंटर की तरफ जाते जाते हो तो अर्थ की वे-, तो जी की वैल्यू चेंज होती है, वो सब रीजन हम बाद में पढ़ेंगे। लेकिन अभी के लिए बस आप ये समझो कि अगर कोई ऑब्जेक्ट अर्थ के बहुत पास है, अगर कोई ऑब्जेक्ट अर्थ के बहुत नियर है, ठीक, तो चाहे हैवी हो और चाहे मतलब चाहे उसका मास ज्यादा हो चाहे कम हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, उस पर acceleration due to gravity same लगेगा भाई, चेक कर लो। जब ये हमने जी की वैल्यू निकाली तो यहाँ क्या सामने ऑब्जेक्ट का मास आया, क्या स्मॉल एम आया? नहीं, स्मॉल एम तो स्मॉल एम से कट गया, यानी कि जो ऑब्जेक्ट, ये देखिए ये दो ऑब्जेक्ट हैं, ये देखिए इस तरीके से, ठीक, और इसको हमने फ्री फॉल किया अर्थ के सरफेस के आसपास, वन टू थ्री स्टार्ट, तो दोनों सेम टाइम पे आके टकराएँगे। क्यों? दोनों के ऊपर acceleration due to gravity same काम कर रहा है भाई। अभी और करके दिखाऊँगा, परेशान ना हो। ये जो जी है ये मास पे डिपेंड नहीं कर रहा है, acceleration due to gravity is constant, G is constant, not depend on, it not depends, it not depends on mass of the body. जिस बॉडी को मास ऑफ द बॉडी, जिस बॉडी को आप फ्री फॉल करा रहे हो उसके मास पे ये डिपेंड नहीं करता है, क्योंकि इस फॉर्मूले में कहीं पे स्मॉल एम नहीं आया और स्मॉल एम का मास था। इतनी बात समझ में आई, ठीक है। अब आइए थोड़ा सा और आपको एक्सप्लेन करते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा और एक्सप्लेन करते हैं कि मैं आपको क्या बताना चाहता हूँ। इसको आइए हम आपको दिखाते हैं। देखो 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 देखो, एक बार फील कराएँगे और फिर आपको फॉर्मूले से भी बताएँगे अभी। देखिए देखिए, पहले फील करो, सुनो, फील करो, आओ पहले फील कराते हैं। फील करोगे जब आप, देखो क्या हो रहा है, ये अर्थ है, ठीक, एक मास छोटा एक मास बड़ा, दोनों को सेम हाइट से, एच हाइट से ये और एच हाइट से ये, हमने फ्री फॉल करा दिया। अब सुनो, ये इस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना लग रहा है, जी बराबर 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और इस पे भी जी कितना लग रहा है, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। दोनों पे acceleration due to gravity same लग रहा है। भैया एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का मतलब क्या है, दोनों की वेलोसिटी में जो चेंज है वो क्या होगा, सेम रेट से होगा। एक्सेलरेशन क्या बताता है, एक्सेलरेशन बताता है कि वेलोसिटी कौन से रेट से चेंज हो रही है, यानी कि 9.8 मीटर पर सेकंड पर सेकंड, यानी कि इस ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी भी 9.8 मीटर पर सेकंड पर सेकंड से चेंज हो रही है और इसकी वेलोसिटी भी 9.8 मीटर पर सेकंड पर सेकंड के रेट से चेंज हो रही है, ठीक है स्टूडेंट्स। यानी कि नेक्स्ट वन सेकंड में देखोगे तो इसकी वेलोसिटी 9.8 से टू टाइम हो जाएगी और इसकी भी 9.8 से टू टाइम हो जाएगी। तो दोनों की वेलोसिटी का जो रेट ऑफ चेंज है वो क्या है, सेम है, क्योंकि एक्सेलरेशन क्या है, कॉन्स्टेंट है, ठीक। तो खुद दिमाग लगाओ कि दोनों को किसी भी टाइम पे आप चेक करोगे, दोनों को किसी भी टाइम पे चेक करोगे, नीचे जब गिर रही होगी किसी भी टाइम पे देखा, दोनों की वेलोसिटी सेम आएगी, क्योंकि हर एक सेकंड के बाद इसमें वेलोसिटी, इसकी वेलोसिटी में 9.8 का इंक्रीमेंट होगा। तो एक पर्टिकुलर टाइम पे, किसी भी टाइम पे आप देखोगे दोनों की वेलोसिटी सेम मिलेगी। अब दोनों की वेलोसिटी अगर सेम है, ध्यान से चेक करिए, दोनों की वेलोसिटी अगर सेम है बच्चों, किसी भी टाइम पे दोनों की वेलोसिटी सेम है, दोनों की वेलोसिटी सेम है, ठीक, और दोनों का डिस्प्लेसमेंट सेम करना है, यानी कि एच हाइट इसको डिस्टेंस ट्रेवल करना है, तो टाइम भी तो सेम होगा दोनों का। क्यों? क्योंकि वेलोसिटी क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है, होता है कि नहीं होता है? यस सर। तो टाइम यहाँ आ जाएगा, ठीक, सही मैं बोल रहा हूँ, velocity is equal to displacement upon time, तो टाइम यहाँ आ जाएगा, तो टाइम बराबर, ध्यान से चेक करो, डिस्प्लेसमेंट बाय वेलोसिटी, थोड़ा फील आ गया होगा, ठीक है, किसी भी टाइम पे वेलोसिटी सेम होगी, डिस्प्लेसमेंट सेम करना है, टाइम सेम होगा। अब ये ज़्यादा अच्छा फील अगर नहीं लग रहा आपको, ठीक, तो आप इस तरीके से समझ लो। आओ बताते हैं। तो स्टूडेंट्स आओ मैं आपको फॉर्मूले से भी बता देता हूँ। आप इक्वेशन ऑफ मोशन लगाइए, second equation of motion S is equals to U T plus half A, A की जगह जी आ जाएगा क्योंकि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, half S is equals to U T plus half A T square होता था, ए की जगह जी आ जाएगा, यहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है ना, जी आ जाएगा, ठीक है, ये चीज हो गया। अब ध्यान से चेक करो बच्चों, दोनों फ्री फॉल कर रहे हैं, यानी कि इसकी भी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, जीरो है, इसकी भी इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, ठीक, और दोनों का डिस्प्लेसमेंट क्या है, सेम है, यानी कि एस की जगह आप एच रख सकते हो, ये भी एच डिस्टेंस नीचे आता है और ये भी एस डिस्टेंस एच डिस्टेंस नीचे आता है, दोनों का डिस्प्लेसमेंट क्या है, सेम है, यानी कि एस की जगह एच रखोगे, यू की जगह zero, zero into T, zero खत्म हो जाएगा यहाँ पे, one upon two G T square. Okay students, अब यहाँ से टाइम निकालो तो zero plus one upon two G T square, यहाँ से आ जाएगा एच बराबर one upon two G T square, ठीक, टू जाएगा यहाँ मल्टीप्लाई करेगा, two into H is equals to क्या आ जाएगा, जी इंटू टी स्क्वायर, और जी जाके यहाँ डिवाइड कर देगा, सो टी स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, चेक कर लीजिए, two H by G, two H by G, सही है। अब यहाँ से स्क्वायर हटाओगे, स्क्वायर रूट लगाओगे तो टाइम कितना आ जाएगा, टाइम हमेशा पॉजिटिव होता है इसलिए पॉजिटिव स्क्वायर रूट लेंगे, स्क्वायर रूट ऑफ कितना आ जाएगा, टू एच बाई जी। लो भैया चेक कर लो, टाइम दोनों का क्या हो गया, सेम हो गया, क्योंकि टाइम किस पे डिपेंड कर रहा है, जी पे और एच पे, एच दोनों के लिए सेम है, जी भी दोनों के लिए सेम है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी दोनों के लिए क्या है, सेम है, इसलिए दोनों सेम टाइम पे ही अर्थ पे आके टकराएँगे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये आप फॉर्मूले से भी फील कर सकते हो। अब आपको इतना तीम झाम एग्जाम में नहीं करना है, आप कभी भूलो ना, इसलिए मैंने आपको बताया था एग्जाम में बस इतना लिखना है, all object fall on the ground with constant acceleration called acceleration due to gravity. Okay, कोई भी ऑब्जेक्ट जब फ्री फॉल करता है ग्राउंड की तरफ, अर्थ की तरफ, तो उसके ऊपर एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन लगता है जिसको हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बोलते हैं। और याद रखिएगा in the absence of air resistance, air resistance नहीं होना चाहिए। अगर एयर के पार्टिकल होंगे तो उसको परेशान करेंगे, अच्छे से चलने नहीं देंगे, उसकी वेलोसिटी को अच्छे से इंक्रीज नहीं होने देंगे, उसके मोशन को अपोज करेंगे, इसलिए एयर रेजिस्टेंस नहीं होना चाहिए, ठीक। तो it is constant and does not depends on the mass of the object. अभी मैंने आपको दिखाया था, ठीक है, जो स्मॉल जी है वो मास ऑफ द ऑब्जेक्ट पे डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। शायद ऐसा कुछ आया था, ये लीजिए, ये ऐसा कुछ आया था, ठीक है। ये earth of mass of the earth और रेडियस ऑफ द अर्थ पे डिपेंड करता है, मतलब <laughs> डिपेंड तो वो किसी पे नहीं करता है, मतलब बता रहा हूँ इसके सामने आ रहा है, दोनों कांस्टेंट है, सब कांस्टेंट है, जी कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक है ना। So hence heavy object do not fall faster than light object, इसलिए हैवी ऑब्जेक्ट लाइट हल्के ऑब्जेक्ट से जल्दी नहीं गिरेंगे, दोनों सेम ही टाइम पे गिरेंगे, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो एक भारी सा ऑब्जेक्ट ले लो, हल्का सा, दोनों को सेम हाइट से ड्रॉप करो, दोनों एक ही टाइम पे आके जमीन पे टकराएँगे, नीचे ग्राउंड पे टकराएँगे। प्रूफ करके हमने आपको दिखा दिया। टाइम कितना लेगा, square root of two H by G, ठीक है स्टूडेंट्स। मान लो पाँच मीटर हाइट से गिरा रहे हो तो यहाँ टू इंटू फाइव अपॉन में जी कितना रख देंगे, नाइन पॉइंट एट, सॉल्व कर लेंगे, जितना टाइम आएगा वो उतने टाइम में दोनों आके ग्राउंड पे टकरा जाएँगे। Okay students.